Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इंडिया में private medical colleges की भारी भरकम Fees है, इस बात को हम सब जानते हैं। और इनकी Fees 50% government Fees पर लागू करने की बात सरकार ने कही थी, लेकिन वो भी नहीं हो पाई है। कुछ स्टेट ने इसको लागू करने की पहल की थी, मगर private medical colleges court में चले गए और मामला वहीं का वहीं रह गया। private कॉलेजेस की इस बढ़ती हुई Fees में सबसे कम Fees वाला स्टेट है केरला, यानी बाकी स्टेट की Fees तो कुल मिला के 13 लाख पर ईयर से शुरू होती है, मगर केरला स्टेट में ये सब कुछ मिलाकर 10 लाख रुपए पर ईयर में MBBS हो जाता है। Fees साढ़े चार साल तक की लगती है। केरला स्टेट के इन private कॉलेजेस में 15% seat अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, जिन पर किसी भी स्टेट का कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है। इन्हें मैनेजमेंट seat कहा जाता है। बाकी medical डेंटल कॉलेज की तरह इसमें भी admission नीट स्कोर पर होता है। हम सब इस बात को जानते हैं कि इंडिया में MBBS bds admission के लिए नीट का एग्जाम देना होता है और नीट रिजल्ट के बाद counseling के थ्रू MBBS bds में admission दिया जाता है। केरला स्टेट में भी MBBS BDS admission NEET score पर होता है, लेकिन इसके लिए जो registration होते हैं वो नीट एग्जाम से पहले ही स्टार्ट होते हैं, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं। इनकी जो लास्ट डेट है वो टेंथ अप्रैल 22 शाम 5 बजे तक रखी गई है, यानी कि टेंथ अप्रैल तक आप केरला स्टेट के लिए MBBS bds के लिए admission के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। हालाँकि इन दोनों कोर्सेज के लिए नीट एग्जाम के बाद भी एक बार registration रीओपन होते हैं। जो कैंडिडेट्स private medical college में admission लेना चाह रहे हैं वो इन कॉलेजेस के लिए registration कर सकते हैं। और जो स्टूडेंट ये सोच रहे हैं कि नीट का एग्जाम देने के बाद क्या स्कोर रहता है, अगर स्कोर कम रहता है तो फिर इन कॉलेजेस में हम अप्लाई करेंगे, तो वो नीट के एग्जाम के बाद जब ये registration रीओपन होंगे तब भी ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब हम बात करें नीट 2023 के लिए, यानी कि केरला स्टेट में MBBS admission के लिए 2023 में क्या cutoff रह सकती है, तो मैं आपको बता दूँ कि 350 से 400 मार्क्स के बीच में इसकी cutoff रह सकती है। ये cutoff लास्ट राउंड की रहने की पॉसिबिलिटी है, यानी कि mop up राउंड तक 350 से 400 मार्क्स वाले कैंडिडेट को यहाँ पर seat मिलने की पॉसिबिलिटी है। इसकी Fees की बात करें तो 2023 की Fees तो अभी डिक्लेयर नहीं हुई है, मगर 5% अगर इंक्रीमेंट होता है तो ये साढ़े सात लाख रुपए तक की ट्यूशन Fees रहेगी और ढाई लाख रुपए तक का अदर Fees जैसे हॉस्टल, मेस, लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स की, ये कुल मिला के Fees टेन लाख रुपए पर ईयर 2023 के लिए MBBS के लिए रहने की पॉसिबिलिटी है। ये मैंने आपको बता दिया है, इसमें cutoff का बता दिया है आपको, Fees का बता दिया है। और फॉर्म के लिए हम अप्लाई कैसे करेंगे इसके बारे में जानकारी के लिए हमने पहले इसकी वेबसाइट पर जाना है। इसकी वेबसाइट जो है वो है C double E dot Kerala dot G O V dot in. इसकी वेबसाइट पर हम जैसे ही विजिट करेंगे के ई ए एम 2023 ऑनलाइन application form का ऊपर ही ऊपर हमें लिंक मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि केरला स्टेट के लिए जो admission अथॉरिटी है वो के ई ए एम है। इसी के द्वारा counseling करवाकर admission दिया जाता है और इसकी वेबसाइट यही है C W dot Kerala dot G O V dot in. तो जैसे ही हम इस पे विजिट करेंगे, के ई एम 2023 पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें ये पूरी डिटेल मिल जाएगी, प्रोस्पेक्ट मिल जाएगा, नोटिफिकेशन ऑर्डर्स मिल जाएंगे, how to apply का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर हम एक एक स्टेप देख सकते हैं कि कहाँ हमें कैसे अप्लाई करना है, पे कैसे करना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे, इसमें सारी सब कुछ दी गई है। तो एक बार हम प्रोस्पेक्ट डाउनलोड कर लेते हैं, इसमें देख लेते हैं कि इसकी लास्ट डेट वगैरह क्या है। तो आप एक बार आप भी प्रोस्पेक्ट वगैरह इसका पढ़ लें, वैसे मैंने डिटेल्स तकरीबन आपको बताई दी हैं। तो इसका प्रोस्पेक्ट अगर हम देखते हैं तो एक बार इंपॉर्टेंट डेट्स देखते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं सेवनटीन्थ मार्च 23 को, लास्ट डेट रहेगी टेंथ अप्रैल 23 रहेगी इसकी। बाकी ये अदर एग्जाम के लिए हैं, इसमें एडमिट कार्ड डाउनलोड का है, एग्जाम की डेट है, जो केरला के अदर एग्जाम होते हैं जैसे इंजीनियरिंग एग्जाम होता है तो ये उनके लिए प्रोग्राम दे रखा है। MBBS के लिए ये फिलहाल दो ही डेट इंपॉर्टेंट हैं, यानी कि टेंथ अप्रैल 23 तक आप शाम 5 बजे तक ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म अप्लाई करने के बाद में आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद नीट का रिजल्ट आने के बाद में आपको इसकी वेबसाइट पर चेक करना है, अगर कोई डॉक्यूमेंट्स की कमी है तो वो डॉक्यूमेंट्स आपसे अपलोड करवा लिए जाएंगे के ई ए द्वारा।
तो ये सॉरी के ई ए एम द्वारा आपसे अपलोड करवा लिए जाएंगे। अब हम इसके लिए अप्लाई कैसे करें, तो इसका चार स्टेप में ये फॉर्म अप्लाई होता है। सबसे पहले हमें registration करना है। registration के बाद में हमने इसमें application form फिल करना है, फिर Fees का पेमेंट करना है और Fees का पेमेंट करने के बाद में एक्नॉलेजमेंट का हमने रिसिप्ट ले लेना है, प्रिंट ले लेना है। अप्लाई करने के लिए वेबसाइट जो मैंने आपको बताई है, इस पर आप नीचे ही नीचे देखेंगे, लैपटॉप में देखेंगे तो साइड में मिलेगा आपको, मोबाइल से करेंगे तो इसमें नीचे ही नीचे आपको रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करते समय ये आपको पूरी डिटेल दी जाएगी कि ये आपको अपलोड सर्टिफिकेट इमेज कौन सी स्टेप में करना है, प्रिंट कौन सी में लेना है। तो ये पांच स्टेप में फॉर्म है इसमें। इसके बाद में प्रोसीड फॉर registration पर करके जैसे ही बाकी सारी फॉर्मेलिटीज होते हैं बाकी सारे फॉर्म्स में, इसी प्रकार से इसमें भी आप अपने फॉर्मेलिटीज पूरी करें, registration करें पहले। Registration करने के बाद में आप इसमें लॉगिन कैंडिडेट लॉगिन पर लॉगिन करेंगे, वहां सारी डिटेल भरेंगे, Fees का पेमेंट करेंगे, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे और उसके बाद में प्रिंट ले लेंगे। अब इसमें एक प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट के पास में, वो प्रॉब्लम आती है कि इसमें जो डॉक्यूमेंट्स है नेटिविटी का, वो डॉक्यूमेंट्स कौन सा अप्लाई करना है, तो कौन सी कैटेगरी में आते हैं। जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो नॉन केरलाइट में आते हैं, एन के टू में, एन के टू कैटेगरी में आते हैं। तो जहां भी अदर स्टेट के, केरला के अलावा जो बाकी स्टेट के कैंडिडेट हैं वो फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो उनको कैटेगरी एन के टू फिल करनी है। एन के टू अदर स्टेट के लिए है। जो केरला के हैं वो केरलाइट फिल करेंगे, लेकिन जो अदर स्टेट के हैं वो एन के टू कैटेगरी फिल करेंगे। एन के टू कैटेगरी के लिए एक नेटिविटी का सर्टिफिकेट अपलोड करना होता है, तो उसमें पासपोर्ट कर सकते हैं या फिर आपके पास ऐसा कोई प्रूफ है नेटिविटी का वो कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो इसमें एक अनक्सर दिया हुआ है, ये अनक्सर दिया हुआ है, इसमें अनक्सर six point one point one C इसके क्लोज पर दिया गया है और ये अनक्सर का परफॉर्मा दिया गया है। तो ये परफॉर्मा आप एक वाइट पेज पर साइन करवा लें और जहां से आपने ट्वेल्थ क्लास पास की थी वहां के प्रिंसिपल से ये साइन करवा लें और ये परफॉर्मा आप अपलोड कर दें तो किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर भी अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है या फिर पासपोर्ट है या फिर अदर कोई नेटिविटी जिसमें आपका एड्रेस वगैरह प्रूफ वगैरह है तो वो कर सकते हैं इसमें। अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो वो बाद में भी के ई एम की इस वेबसाइट पर आप चेक करेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि आपका ये सर्टिफिकेट मान्य नहीं हुआ है, ये आप दोबारा से अपलोड कर दें। तो वो बाद में भी अपलोड करवा लेते हैं, एग्जाम के बाद भी करवा लेते हैं, तो आपको इसमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से आप केरला स्टेट का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कंडीशन मैंने सारी बता दी है, बाकी स्टेट के registration जैसे ही स्टार्ट होंगे मैं आपको बता दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम एडवांस में लेके आते रहते हैं। स्टूडेंट के admission के लिए हर एक पॉसिबिलिटी हम बताते हैं और इसमें कौन से स्टेट के फॉर्म अभी अप्लाई हो चुके हैं, कौन से के नहीं हो रहे हैं, किस प्रकार से आपने अप्लाई करना है, ये सारी इंफॉर्मेशन हमारे चैनल पे आपको मिलेगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें। मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।